हनुमान चालीसा विबाद में जमानत पाचुकी लोगसभा सांसर नवनीत राना को दोस्तो सुप्रिम कोट से एक और बहुती बड़ी रहत मिली है सुप्रिम कोट ने आज ये कहा है कि वो जुलाई में लोगसभा सांसर नवनीत को और राना की उस अपील पर सुनवाई करेंगी जिसमें बॉंबे हाई कोट के जाती प्रमार पत्र को रद करने के फैसले को चुनौती दी गई थी निर्दली सांसर नवनीत को और राना महरास्ट के अनसूचित जाती के लिए आरक्षित अमरावती निर्वाचन शेत्र का प्रतनिधुत्त करती है नियामूर्ती वनीत सरन और नियामूर्ती जेके महेश्वरी की पीटने मामले पर सुनवाई को इस्थगिद कर दिया है नई पीट के मामले पर सुनवाई करने की संभावना जताई जा रही है क्योंकि नियामूर्ती सरन 10 मई को रिटायर होने बाले है शीर्स अदालत ने पिछले साल 22 जून को राना का जाती प्रमाण पत्र रद करने के उच्छ न्याले के फैसले पर रूख लगा दी थी बॉम्बे हाई कोट ने कहा था कि जाली दस्तावेजों का इस्तमाल कर फर्जी तरीके से जाती प्रमाण पत्र हासिल किया गया है अदालत ने राना पर दो लाक रुपे का जुर्माना भी लगाया था राना ने 2019 में अमरावती से चुनाव जीता था उन्होंने अपने हलफ नामे में दावा किया था कि वो मोची जाती से नाता रखती है चुनाव में रास्टवादी कॉंग्रेस पार्टी यानि की NCP ने उनका समर्थन किया था तो एक और बड़ी राहत मिल रही है उन्हें सुप्रीम कोट की तरफ से ये फैसला लिया गया है कि जुलाई तक उनकी ये जाती वाला जो मसला है जो विबाद लगातार उस पर बना हुगा है अब उसकी सुनवाई जुलाई में जो है की जाएगी त तो सुप्रीम कोट से एक और रहत मिलती हुई नवनीत राना को इस पर आपका जो भी पॉइंट ऑव व्यू है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो में अतना ही जल बनुगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में तब तक लिए धनवाद अगर आप लोग चैनल सबस्क्राइब करें और सबने बैल आइकन को जरूर प्रेस करें तकि जब भी मैं कोई नए अपडेट लेकर आँ तो सबसे पले नोटिफिकेशन आपको मिलेगे